हम लोगों ने 2020 के मैच में तेजी के साथ बहुत कुछ बदलते देखा है लेकिन 2020 के इस साल ने सभी को मात दे दी है इतने उतार चड़ाव से देश गुजरा है पूरी दुनिया गुजरी है कि कुछ वर्षों बात जब हम करोना काल को याद करेंगे तो शायद यकीन ही नहीं आएगा लेकिन इस से भी सबसे अच्छी बात रही है जितनी तेजी से हलत बिगड़े उतनी ही तेजी के साथ सुधर भी रहे हैं फरवरी मार्च में जब पैंडेमिक का ये दोर शुरू हुआ था तो हम एक अन्नोन दुस्बन से लड़ रहे थे बहुत से अनिश्चित थे प्रोडक्शन हो लॉजिस्टिक्स हो एकोनोमी का रिवाइवल हो अंगिनत विशे थे और सवाल ये ही था कब तक ऐसा चलेगा हर एक के मन में ये ही सवाल था कैसे सप्थिक होगा इनी सवालों चुनोतियों चिंताओं उससे दुरिया का हर मानव उसी में फसा पड़ा था लेकिन आज दिसंबर आते आते स्थीती बहुत बदली हुई नजर आ रही है हमारे पास जवाब भी है और रोड मैब भी है आज जो economic indicators है वो उत्षा बढ़ाने वाले है हौसला बढ़ाने वाले है संकर के समय देश्म ने जो सीखा है उसने भविश्य के संकर्पों को और दड़ किया है और निश्यक तोर पर इसका बहुत बढ़ा स्रे भारत के entrepreneurs को जाता है भारत की UAPD को जाता है भारत के किसानों को जाता है आप सभी उद्यम्यों को सभी देश वासियों को जाता है साथियों हमेशा से ग्लोबल पैंडेमिक के साथ एक इतिहास एक सबक जुड़ा रहा है जो देश ऐसी महामारी के समय अपने जादा से जादा नागरीकों को बचा ले जाता है उस देश की बाकी सारी व्यवस्ताएं उतनी ही तेज़ी के साथ रिबाउंड करने के ताकत रखती है इस महामारी के समय भारत ने अपने नागरीकों के जीवन को सरवच्च प्रात्विक्ता दी जादा से जादा लोगों का जीवन बचाया और आज इसका नतीजा देश भी देख रहा है दुनिया भी देख रही है भारत ने जिस तरख बीते कुछ महिनों में एक जुड़ होकर काम किया है नीतिया बनाई है निरने लिये हैं ठीतियों को समाला है उसने पूरी दुनिया को चकीत करके रख दिया है बीते च्छे वर्षों में दुनिया का जो विश्वास भारत पर बना था वो बीते महिनों में और मजबुत हुआ है FDI हो या FPI विदेशी निवसकों ने रेकॉर्ड इन्वेस्टमेंट भारत में किया है और निरंतर कर रहे हैं साथियों आज देश का प्रत्येक नागरीक आत्म निर्भर भारत अभियान को सफल बनाने के लिए प्रतिवद्ध है लोकल के लिए वोकल होकर काम कर रहा है ये एक जिवन्त उदारण है कि देश को अपने प्राइवेट सेक्टर के सामर्थ पर कितना विश्वास है भारत का प्राइवेट सेक्टर न सिर्फ हमारी दोमेस्टिक नीज को पुरा कर सकता है लेकिन ग्लोबली भी अपनी पहचान उसको और मजबूती से स्थापित कर सकता है साथियों आत्मां देरभर भारत भ्यान भारत में क्वालिटिव प्रोडक्स बनाने और भारत के इंडस्टिको और ज़्यादा कॉम्पेटिटिव बनाने का भी माध्यम है और 2014 में पहली बार जब लाल के लिए से मुझे बोलने का मौका मिला था तब मैंने एक बात कही थी कि हमारा लक्ष रहना चाहिए जीरो डिफेक्ट, जीरो इफेक्ट साथियों अनुभव रहा है कि पहले के समय की नितियों ने कई खेत्रों में इन एफिसेंसी को समरक्षन दिया है नए प्रयोग करने से रोका है जबकि आत्मंदिर भर भारत अभ्यान हर खेत्र में एफिसेंसी को बढ़ावा देता है ऐसे सेक्टर्स जिसमें भारत के पास लॉंग टर्म कॉंपिटिटिव एडवांटेज है उनमें सन्राइज और टेक्नलोजी ब्रेज इंडर्सिज को नई उर्जा देने पर ज़्यादा बल दिया जा रहा है हम चाहते हैं कि हमारी ये इनफंट इंडर्सिज भी भविश्में और अधिक स्ट्रॉंग और इंडिपेंडेंट बनें इसलिए आपने देखा होगा एक और एहम कदम उठाया गया है देश में प्रोड़क्शन लिंग इंसेंटिव स्कीम सुरू की गई है इस स्कीम उन उद्ध्योगों के लिए हैं जिन में भारत ग्लोबल चेंपियन बनने की ख्रमता रखता है जो परफॉर्म करेगा जो एपिसेंसी से काम करेगा जो अपने सेक्टर में देश को आत्मन निर्भर बनाएगा वो इंसेंटिव का भी हगदार होगा साथियों जीवन हो या गवर्नेंस हम एक पैराडॉक्स अक्सर देखते हैं जो कॉन्फिनेंट होता है वो दूसरों को जगर देने में हिचकी चाता नहीं है लेकिन जो दुर्बलमन का होता है इन्शिक्कर होता है वो अपने आजपास के लोगों को भी अवसर देने से डरता है अक्सर सरकारों को लेकर भी ऐसा ही होता है जनता जदारदन के भारी समर्धन और विश्वास से बिली सरकार का अपना ही confidence होता है और उतना ही dedication भी होता है और तभी तो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास इस मंत्र को चरितार करने के लिए जी जान से सरकार जुटी रहती है सरकार जितनी निर्णायक होती है वो दूसरों के लिए अर्चनों को उतना ही कम करती है एक निर्णायक सरकार की हमेशा कोशिच होती है कि वो समाज के लिए, राष्ट के लिए जादा से जादा कंट्रिबूट करे एक निर्णायक और आत्म विश्वास से भरी सरकार ये भी नहीं चाहती कि सारा कंट्रोल अपने पास रखे दूसरों को कुछ करने ही न दे पहले के दोर में सरकारों की इस सोच के आप सभी साक्षी भी हैं और देश उसका शिकार भी रहा है सोच क्या थी? सब कुछ सरकार करेंगी गड़ी बनानी हो तो सरकार बनाती थी स्कूटर बनाना हो सरकार बनाती थी टीवी बनाना रहो तो सरकार बना रही यहां तक कि ब्रेड और केक भी सरकार ही बनाती थी हमने देखा है इस एप्रोच ने कितनी दुर्दशा की है इससे अलग एक दुर्दर्शी और नेना एक सरकार हर स्टेक होल्डर को प्रोसाइट करती है ताकि वो अपनी छमताओं का पूरा उप्योग कर सके हैं साथियों पिछले छे वर्षों में भारत ने भी ऐसी ही सरकार देखी है जो सिरफ और सिरफ एक सो तीस करोर देश वासियों के सपनों को समर्पित है जो हर स्तर पर देश वासियों को आगे लेने के लिए काम कर रही है भारत में आज हर खेत्र में हर स्टेक ओल्डर की भागेदारी बढ़ाने के लिए काम हो रहा है इसी सोच के साथ manufacturing से MSME तक, agriculture से लेकर infrastructure तक, tech industry से taxation तक, real estate से regulatory easing तक, चोथ अरफा reform किये गए हैं, आज भारत में corporate tax दुनिया में सबसे competitive है, आज भारत दुनिया के उनकुछ देशों में शामीर है, जहां faceless assessment और faceless appeal की सुविदा है, इंस्पेक्टर राच और tax terrorism के दौर के पीछे छोड़कर, भारत अपने देश के उद्यमियों के सामर्थ पर वरोसा करते हुए आगे बढ़ रहा है, माइनिंग हो, defense हो, space हो, ज्यादा तर sector को investment के लिए, भारतिय टैलेंट के लिए, competition के लिए, आज अवसरों की एक प्रकार से, अंगिनत अवसरों की एक परंपरा खड़ी कर दिये है, देश में logistic को competitive बनाने के लिए, multi-modal connectivity पर focus किया जा रहा है, साथ क्यों, एक vibrant economy में, जब एक sector grow करता है, तो उसका सूल सीधा प्रभाव, दूसरे सेक्टरों पर भी होता है, लेकिन आप कल्पना कर सकते हैं, कि अगर एक industry से दूसरी के बीच में, बे बज़र की दिवारे खड़ी कर दी जाएं, तो क्या होगा, तब कोई industry उतनी तेजी से grow नहीं कर पाएगी, जीतनी की उसमें ताकत है, जिसका तो करना चाहिए, एक industry किसी तरह grow भी करेगी, तो उसका प्रभाव दूसरे sector पर भी कभी नहीं पड़ेगा, अलग-अलग sectors में, इस दिवार ने देश की अर्थिववस्ता का बहुत नुक्सान किया है, सामान ने मानवी का नुक्सान किया है, अब देश में जो रिफार्म हो रहे हैं, वो इन दिवारों को हटाने का काम कर रहे हैं, अभी हाली में, जो agriculture reforms हुए हैं, वो इसी की एक कड़ी है, अग्रिकल्चर सेक्टर और उससे जुड़े अन्यक्षेत्रों, चाहे वो अग्रिकल्चर इंफ्रास्रक्टर हो, फूर्ड प्रोसेंसिंग हो, स्टोरेज हो, कोल्ड चेन हो, इनके बीच पहले हमने ही ऐसी दिवारे देखी हैं, अब ये सभी दिवारे हटाई जा रही हैं, सभी अर्चने हटाई जा रही हैं, इन दिवारों के हटने के बाब, इन reforms के बाब, किसानों को नए बाजार मिलेंगे, नए विकल्प मिलेंगे, उन्हें टेक्नोलोजी का ज़्यादा लाब मिलेगा, देश का cold storage infrastructure आधुनिख होगा, इन सबसे क्रिशीक शेत्र में जादा निवेस होगा, और इन सबका सबसे जादा फाइदा, अगर किसी को होने वाला है, तो मेरे देश के किसान को होने वाला है, जो छोटे छोटे जमीन के टुकड़ों पर जिन्दगी पालता है, उस किसान का भला होने वाला है, हमारे देश की अर्थे बबस्ता को, अलग-अलग सेक्टर्स में, दिवारे नहीं, जादा से जादा ब्रिजित चाहिए, ताकि वो एक दूसरे का सपोर्ट कर सके, साथ क्यों, बीते वर्षों में, इन दिवारों को तोड़ने के लिए, कैसे एक प्लांड और इंटिग्रेटेड एप्रोच के साथ रिफॉर्म किये गए हैं, इसका एक बहतरी उधारन है, देश के करोड़ों लोगों का फाइनांसल इंक्लूजन, अब हम बैंकिंग इंक्लूजन के से मोस्ट इंक्लूजीव देशों में शामिल हो गए हैं, आप भी इस बात के गवार हैं हैं, कि तमाम अवरोधों को दूर करते हुए, भारत में किस तरह आधार को सम्वेधानिक समरक्षन दिया गया, हमने अन बैंक को बैंकों से जोड़ा, सस्ता मोबाइल डेटा, सस्ते फोन उपलब्द करा कर, गरीब से गरीब को कनेक्ट किया, तब जाकर जन्दन खाते, आधार और मोबाइल, जे ए एम की तिनी तिनी देश को प्राप्त हुई, साथ कियों, आज दुनिया का सबसे बड़ा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसपर सिस्टीम, देश में काम कर रहा है, डीबीटी देश में काम कर रहा है, अभी आपने भी एक इंटरनेशनल जर्नल की वो रिपोर्ट पड़ी होगी, जिसमें भारत में बनाई गई सिववस्था की, भूरी भूरी प्रसमसा की गई है, कोरोना के समय में, जब अनेक देशों को अपने नागरीकों तक सीधे पैसे भेजने में दिक्कत आ रही थी, वो चैक और डाग विभागपन निर्वर थे, भारत सिर्फ एक क्लिक कर से हजारों करोर रुपिये, कोटी-कोटी नागरीकों के बैंक खातों में तांस्फर कर रहा था, पल भर में वो भी तब जब बैंक बन थे, देश में लॉकडाउन था, अंतर राष्टिय जगत के बड़े-बड़े जानकार, अब ये कह रहे हैं कि भारत के इस मोडल से दूसरे देशों को भी सिखना चाहिए, ये पढ़कर, ये सुनकर किसे घर्व नहीं होगा, साथ क्यों, एक समय था, जब कुछ लोग ये सवाल उठाते थे, कि असिक्षा और गरीबी भरे माहूल में भारत कैसे टेक्लियोलोजी को अपने सामान्य नागरिकों तक पहुँच पाएगा, लेकिन भारत ने ये करके दिखाया है, और बहुत सफलका के साथ करके दिखाया है, दिखायता रहेगा, आज अकेले UPI प्लेटफॉर्म पर ही हर महिने करीब करीब चार लाग करोड रुप्य का ट्रांजेक्शन हो रहा है, चार लाग करोड रुप्य का ट्रांजेक्शन है, और हर महिने नए रिकॉर्ड बन रहे है, आज गाउं देहांत में भी छोटे छोटे रेडी ठेलों पर भी आज डिजिटल पैमेंट सम्भव हो रहा है, भारत के उद्ध्योग जगत को देश की इस ताकत को समझते हुए आगे बढ़ना है, साथियों हम जैसा गाउं और छोटे शहरों का माहोर टीवी या फिल्मों में देखते हुए बढ़े हुए हैं, उससे इनके बारे में एक अलग धाना बनाना स्वाभावी है, शहरों और गाउं के बीच फिजिकल दूरी कभी उतनी नहीं रही, जितनी दूरी परस्पक्टिव को लेकर रही है, कुछ लोगों के लिए गाउं का मतलब ऐसी जगर रहा है, जहां आना जाना मुश्किल हो, जहां बहुत कम सुविदाएं हो, बहुत कम विकास हुआ हो, पिछड़ा पन ही पिछड़ा पन पड़ा हुआ है, लेकिन अगर आप आज रूरल या सेमी रूरल इलाकों में जाएंगे, तो आपको एकदम अलग द्रश्य मिलेगा, एक नई आशा, नया विश्वास आपको नजर आएगा, आज का ग्रामिन भारत बहुत बड़े बड़लाव के देर से दौर से गुजर रहा है, क्या आप जानते हैं, कि रूरल इंडिया में, एक्टिव इंटरनेट इजर्स की संख्या, सेहरों से जादा हो चुकी है, क्या आप जानते हैं, कि भारत के आदे से जादा स्टार्ट अप्स हमारे टियर टू, टियर थी सेहरों में हैं, प्रदान मंत्री ग्रामिन सडक योजना से देश की लगबग 98% बस्तियां सडकों से जुड़ चुकी है, कहने का मतलब ये कि गाउं के लोग अब बाजार, स्कूल, अस्पताल और दूसरी सुविधाओं से तेजी से जुड़ रहे हैं, गाउं में रहने वालों की आकांख्षा बढ़ रही है, वो सोच्यो एकोनामिक मोबिलिटी चाहते हैं, सरकार अपनी तरफ से इनी आकांख्षाओं की पूर्ति करने में जुटी है, अब जैसे हाल में लॉंच की गई पीएम बानी योजना, उस पीएम बानी योजना को ले लीजिए, इस योजना के तहट देश भर में सार्वजनीक वाइफाई होट्सपोर्ट का नेट्वर्क तयार किया जाएगा, इसे गाउं गाउं में कनेक्टिविटी का व्यापक विस्तार होगा, मेरा तमाम उद्यमियों से आगर रहेगा, कि इस एफसर का उप्योग करते विए रूरल और सेमी रूरल शेत्रों में, बहतर कनेक्टिविटी के प्रयासों में भागिदार बने, यह निश्चित है, कि 21 सदी के भारत की ग्रोथ को गाउं और छोटे शहरी सपोर्ट करने वाले हैं, इसलिए आप जैसे एंट्रेप्रनस को गाउं और छोटे शहरों में इन्वेस्टमेंट का मोका बिलकुल नहीं गवाना चाहिए, आपके द्वारा किया गए इन्वेस्टमेंट हमारे गाउं में रहने वाले भाई बेहनों के लिए, हमारे एग्रिकल्टर सेक्टर के लिए संभावनाओं के नए द्वार खोलेगा, साथियों, देश के एग्रिकल्चर सेक्टर की उस सेक्टर को मजबूत करने के लिए बीते वर्षों में भारत में तेजी से काम किये गए हैं आज भारत का एग्रिकल्चर सेक्टर पहले से कहीं अधिक बाइबरेंट हुआ है आज भारत के किसानों के पास अपनी फसल मंडियों के साथ ही बाहार भी बेचने का विकल्प है आज भारत में मंडियों का आधुकरण आधुनी करण तो हो ही रहा है किसानों को डिजिटल प्लेटफॉर्म पर फसल खरीदने बेचने का भी विकल्प दिया है इन सारे प्रयासों का लक्ष यही है कि किसानों की आए बड़े देश का किसान समरुद्ध हो जब देश का किसान समरुद्ध होगा तो देश भी समरुद्ध होगा आपको मैं एक और उदहान देता हूँ कि क्रिशिक छेत्र को पहले कैसे हंडल किया जा रहा था सात्यों हमारे देश में पहले इथेनौल तक को प्राथ्विक्ता देकर इंपोर्ट किया जाता था जब कि खेतों में गन्ना किसान परेशान रहता था कि उसका गन्ना बिक नहीं रहा या उसके गन्ना किसानों का हजारो करोड रुप्य का बकाया भी समय पर मिलता नहीं था हमने इस स्थित्य को बदला हमने देश में ही इथेनौल के उत्वादन को बढ़ावा दिया पहले चीनी बनती थी, गुड बनता था, कभी चीनी के दाम गिर जाते थे, तो किसान को पैसे नहीं मिलते थे, कभी चीनी के दाम बढ़ जाते थे, तो कंजुमर को तकलिप होती थी, याने कोई व्यवस्था ऐसी चलनी नहीं सकती और दूसरी तरफ, हम हमारे कार, स्कूटर चलाने के लिए विदेशों से पैट्रोल लाते थे, अब अगरे काम इथनौल भी कर सकता था, अब देश में पैट्रोल में 10 प्रतिशत तक इथनौल की ब्लैंडिंग करने की तरफ बढ़ रहा है, सोचिए, इससे कितना बढ़ा कामनी तो बढ़ेगी, रोजगार के भी नए आउसर मिलेंगे, साथियों, आज जब मैं उद्योग जगत के वरिष्ट लोगों के बीच हूँ, तो इस बात को भी खुल कर कहूंगा, कि जितना हमारे देश में एगरी कल्चर पर प्राइवेट सेक्टर द्वारा निवेश कि मैं जाना चाहिए था, दुरवाग resistor से उतना नहीं हुआ, इस सेक्टर को प्राइवेट सेक्टर द्वारा उतना एक्सप्लोर नहीं किया गया, हमारे यहां कोल्ड स्टोरिज के समस्याय रही है, बिना प्राइवेट सेक्टर के सपोर्ट के सप्लाई चेन, बहुत सिमित दा Agriculture Sector के ऐसी कितनी चुनोतियों के समाधान के लिए केंद्र सरकान निरंतर काम कर रही है लेकिन इसमें आपके इंट्रेस्ट और आपके इंवेस्टमेंट दोनों की आवशक्ता है मैं मानता हूं कि Agriculture से जूड़ी कई कमपनिया अच्छा काम कर रही है लेकिन सर्फ उतना ही काफी नहीं है। हमारे देश के किसानों का फसलों का नुक्सान कम होगा। उतनी ही उनकी आए बढ़ेगी। आज ग्रामिन छेत्र में एग्रो बेज इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ा स्कोप है। पहले की नीतियां जो भी रही हो लेकिन आज की पॉलिसीज ग्रामिन, कुरुशी, आधारीत, अर्थे बवस्ता विक्सित करने के लिए बहुत अनुकूल है। नीती से और नियत से सरकार पुरी तरह किसानों का हित करने के लिए प्रतिविद्ध है। साथ क्यों, एग्री कल्चर के साथ ही सर्विस सेक्टर हो, मैनिफेक्टरिंग हो, सोचिल सेक्टर हो, इसमें हम एक दुसरे को कॉंप्लिमेंट कैसे करें, इस पर हमें पूरी एनर्जी लगानी है। फीकी जैसे संगशनों को, इसमें ब्रीज भी बनना है और इंस्पिरेशन भी बनना है। MSM इसको सरकार ने ताकत दी है, आप इस ताकत को मल्टिप्लाइ कर सकते हैं। लोकल वैल्यू और सप्लाइ चेन को कैसे ससक्त करें। ग्लोबल सप्लाइ चेन में कैसे भारत की भूमे का व्यापक हो। इस पस्ट लक्ष के साथ हम सब को मिल करके काम करना है। भारत के पास मार्केट भी है, मैन पावर भी है और मिशन मोड पर काम करने की कैपेबिलिटी भी है। पैंडेमिक के इस दौर में भी हमने देखा है कि आत्मंदिर्भाता की तरफ बढ़ना भारत का हर कदम कैसे पूरी दुनिया को लाब देता है। हमारे फार्मा सेक्टर ने मुश्किल समय में भी ग्लोबल सप्लाई चेन को प्रभावित नहीं होने दिया। अब जब भारत वैक्सिन मैनिफेक्टरिंग के मामले में आगे बढ़ रहा है। तो इससे भारत के करोडों जीवन को तो लाब सुरक्षा कबज मिलेगा ही। दुनिया के अनेक देशों में भी नई उमईद जगी है। साथियों हम लोग एक मंत्र से सब परिचीत है। और वो हमारी जीवन के लिए अवशक भी है। हमारी यहां कहा गया है तनमे मनह सिव संकल्प अस्तू। यानि मेरा मन उत्तम संकल्पों वाला हो। इसी भाव से हमें आगे बढ़ना है। देश के लक्ष, देश के संकल्प, देश की नीतिया स्पस्ट है। इनफरस्ट्रक्चर हो या पॉलिसी रिफॉर्म को लेकर भारत के इरादे पक्के है। महामारी के रूप में जो भी स्प्रिट वेकर आया था अब हम उसे आगे निकल रहे हैं। अम नए विश्वास के साथ हम सभी को पहले से अधिक महनत करनी है। विश्वार्स और आत्मी विश्वास भरे इस माहूल के साथ ही हमें अब नए दशक में आगे चलना है। वर्ष 2022 में देश अपनी स्वतमतरता के 55 वक्त वर्ष का पर्व मनाएगा। आज़ाजी के अंदोलन से लेकर आज तक फिक्की की भी देश की विकास यात्रा में बड़ी भूमिका रही है। फिक्की के भी 100 वर्ष बहुत दूर नहीं है। इस महत्वपुन पड़ाओ पर आपको राष्ट निर्मान की अपनी भूमिका को और विस्तार देना है। और व्यापक बनाना है। आपके प्रयास आत्मन निर्भर भारत के अभ्यान को और गती देंगे। आपके प्रयास लोकल के लिए वोकल के मंत्र को पूरी दुनिया तक पहुंचाएंगे। लेटिस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवीवन इंडिया को सब्सक्राइब करें। और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले।